आधियों गुरुदेव ने विश्व भारती की स्थापना सिर्फ पढ़ाई के केंद्र के रूप में नहीं की थी वो इसे seat of learning सिखने के लिए पवित्र स्थान के तौर पर देखते थे पढ़ाई और सिखना दोनों के बीच का जो भेद है उसे गुरुदेव के सिर्फ एक वा मुझे क्या पढ़ाया गया था मुझे सिर्फ वही याद है जो मैंने सीखा है इसे और विस्तार देते हुए गुरुदेव टैगोर ने कहा था सबसे बड़ी सिख्षा वही है जो हमें न सिर्फ जानकारी दे बल्कि हमें सब के साथ जीना सिखाए है उनका पूरी दुनिया के लिए संदेश था कि हमें नौलेज को एरियाज में लिमीट्स में बांधने की कोशिश नहीं करनी चाहिए उन्होंने यजुर्वेद के मंत्र को विश्व भारति का मंत्र बनाया यत्र विश्वम भवत्तेक निडम जहां पूरा विश्व एक नीड बन जाए गोंसला बन जाए वो स्थान जहां नीत नए अनुसंदान हो वो स्थान जहां सब साथ मिलकर आगे बड़े और जैसे अभी हमारे शिक्षा मंत्री विस्तार से कह रहे थे गुरुदेव कहते थे चित्तो जेथा भयव सुन्नो चित्तो जेथा भय सुन्नो उच्चो जेथा शीर ग्यान जेथा मुक्तो यानि हम एक ऐसी व्यवस्ता खड़ी करे जहां हमारे मन में कोई डर ना हो हमारा सर उंचा हो और ज्यान बंदनों से मुक्त हो आज देश राष्ट्रिय शिक्षानिती के माध्यम से इस उद्देश को पुरा करने का भी प्रयास कर रहा है इस शिक्षानिती को लागू करने में विश्व भारती की बड़ी भूमी का है आपके पास सो वर्स का अनुबव है विद्वत्ता है दिशा है दर्शन है और गुरुदेव का आशिरवात तो है ही है जितने जादा सिक्षा संस्थानों से विश्व भारती का इस बारे में संबाध होगा अन्य संस्ताओं की भी समझ बड़ेगी उन्हें आसानी होगी